गोपनी रखना चाहते हैं? तो रिजल्ट आया है तो दो चीजें होती हैं, जब भी रिजल्ट आता है या कोई चुनाव हारता है या चुनाव के जब रिजल्ट आते हैं, परिक्षा की रिजल्ट आते हैं तो दो चीजें होती है मन्थन होता है, कहते हैं हम लोग मन्थन करेंगे, चिंतन करेंगे तो यह जो मन्थन और चिंतन वाला दिन है आज का इसलिए दिन है क्योंकि सफलता प्राप्त करनी है सफलता प्राप्त करनी है तो मन्थन करना बहुत ज़रूरी है और राउल गांधी की तरह नहीं करना मन्थन दूसरी तरह से करना अमिश्या की तरह लेकिन उसकी तरह भी नहीं करना आप राधिक प्रश्ट भूमी नहीं बनानी अपनी पवित्र साधनों से करना सफलता पवित्र साधनों से मिलनी चाहिए साध्य पवित्र है तो फिर साध्य पवित्र होना चाहिए गांधी कहते है तो राजनेताओं से तो प्रेरित नहीं होना लेकिन हम लोग क्या करें सफलता कैसे प्राप्त करें इसलिए चिंतन करना जरूरी है क्योंकि कुछ लोग सफल नहीं हो रहे हैं जब सफल नहीं हो रहे हैं तो दो तरह की दिक्कत होती है एक तो प्रयास ठीक से नहीं हुआ और जो प्रयास हो रहा है उसमें भी जब टंकी नहीं भर रहे हैं तो दो कारण हो सकते हैं एक पानी की टंकी में लिकेज हो सकता है और दूसरा हो सकता है कि आपने उसको बरना चलू नहीं किया ठीक से बहुत धीमी गती से बर रहे हैं बरने की स्पीड बढ़ा दी और अगर उसके लिकेज बंद नहीं किये तो भी नहीं बर पाईगी दो ही कारण होता है तो सिविन सर्विसेज की तैयारी के साथ में जो हम आपसे बात करते हैं व्यक्ति निर्मान ये व्यक्तित्व निर्मान, परस्नाल्टी डिवलप्मेंट, व्यक्तित्व विकास उसका हिस्सा है अगर आप सिविन सेवा परिक्षा की तैयारी करते हैं व्यक्तितों का विकास अपने आप होता है और मैं आज ही परमकुछ गुर्देयों का एक लेक्चर सुन रहा था उसमें मुझे आपके सॉल्यूशन मिले सीधा सीधा मुझे ऐसा लगा कि आपके लिए बात कहीं जा रहे हैं वो बात कर रहे हैं साधना की स्वाध्याय की सहयम क और सेवा की चार मुख्य बिंदु हैं साधना स्वाध्याय संयम और सेवा सेवा आपका लक्ष है उसी के लिए आप जा रहे हैं इसलिए आप सेवा की तरफ बढ़ रहे हैं और सिविल सेवा परिक्षा में बेट रहे हैं यानि आप सेवा की तरफ बढ़ रहे हैं तो समय इन तीन चरणों से गुजरना पड़ेगा साधना, स्वाध्या और स्वाध्या और स्वाध्या तो साधना किस की करें साधना स्वाध्या की करना है स्वाध्या को साध लेना है और स्वाध्या को यदि नहीं साधेंगे तो फिर लक्ष तक भी नहीं पहुँच पाए तो इसे हमको कैसे साधना है कि कितना साधना है कि लक्ष तक पहुँच जाए तो हमकि चुकि मनुश्य है तो मनुश्य होने के नाते हमारे पास बहुत सारी अपरे में संभावना है बहुत सारी शक्तिया है उन शक्तियों का सुनियोजन उनका सदूपयोग वो यदि हम करें तो उसको साधना चाहते शक्तियां तो मिली हुई है हमको मिला हुआ है हिमोगलोबिन 14-16 आप टेस्ट कराएंगे अपना हिमोगलोबिन तो 14-16 मिला हुआ जो एक स्वस्थ मनुश्य के लिए आवश्च्ट अपना IQ टेस्ट कराएंगे तो IQ ठीक है आख टेस्ट कराएंगे तो आपको दिखाई देता है यह दिखाई देने की शक्ति है सुनाई देने की शक्ति है याद करने की शक्ति है इसका मतलब शरीर सम्रद है याद करने में पढ़ाई करने में तो जब हम को इश्वर के द्वारा प्रकृति के द्वारा इतना जबरदस श्रीर मिला हुआ है तो क्या कारण है कि हम उसके कारण सपलता नहीं के प्राप्त कर पारे हैं उसको माध्यम नहीं बना पारे है इसी को धर्म माना गया है धार्यती इतीसा धर्म जो धारण किया जा सके वो धर्म है और शरीरस्य खलू धर्म साधनम शरीर ही धर्म का साधन करने का माध्यम है धर्म इसी के माध्यम से आप धारण कर सकते हैं शरीर के माध्यम से इसका मतलब यदि आप किसी से कहता है कि मैं सिविल सेवा परिक्षा की तयारी कर रहा हूं तो आपका धर्म हो जाता है कि आप तयारी करें और अगर आप तयारी नहीं कर रहे हैं लापरवाई कर रहे हैं आप अपने धर्म से विचलित हो रहे हैं। इंदू या मुसलिम नहीं है। जब कोई आर्मी में होता है तो देश की रक्षा करना उसका दर्म हो जाता है। तो जिस पोस्ट पे होते हैं, जिस काम को हम कर रहे होते हैं, वो हमारा धर्म हो जाता है, इसलिए कर्म को पूजा का आ गया है, कई अधिकारी जो है वो पूजा करते हैं बहुत लंबी-लंबी, तो आज ही मैं क्लास में बता रहा था कि ग्यारा बजे जो है वो किसी को फोन तो बोलते हैं अभी पूजा में बैठे हूँ, लोग आ गए साधे दस बजे, उनके कार्याल है में, काम लेके, और साब कहा बैठे हुए हैं, पूजा, हमारे कुछ मित्र हैं, जो आईएस हैं, उनसे जब हम बात करते हैं, तो उनसे मैं कहता हूँ कि आप पूजा पाट नहीं करते हैं, ध्यान नहीं लगाते हैं, यह नहीं करते हैं, बोले हम ऐसा कोई काम ही नहीं करते हैं, कि हमको पूजा पाट करना पड़े हैं, बोले ध्यान हमारा हमेशा काम ही रहता हैं, ध्यान कभी बटकता ही नहीं है, ध्यान लगाने की जरूती नहीं है, मेडिटेशन की क्य हम काम यह 열 Augवान हमारे साथ है और हर पलों स्वयो कर रहा हुआ है क्पर गरिबों का काम करते हैं सेवा काilit काम तो है इस्शुर्वर को साहदा करनी है मजबूरन करनी है उसको matter रहता है के लिए बगवान को आना पड़ जाए तापकि मेनत का इस तरह उस तरह का हो तो वो आ जाए साधना उस तरह की होती तो हो जाता है किवग उपासना से नहीं होता है हम लोग क्या उपासना करते हैं उपासना भी जरूरी है बगवान का नाम लेना भी जरूरी है बगवान के प बच्च्पन में जो बच्चा वाकर से चलता है, जो सीधा अपने पेरों पे खड़ा औरके नहीं चल पाता, वो वाकर से चलने जासा है, तस्वीर लगा करके फिर साधना करना है। यह सगुन भक्तिधारा जो है, यह भक्ति मार्ग कहा गया है, लेकिन जब आप निर्गुन भक्तिधारा में आते हैं, तो ज्ञान मार्ग हो जाता है। ज्ञान के मार्धियम से आप इश्वर को प्राप्ट कर लेगे भक्ति के मार्धियम से नहीं, ज्ञान के मार्धियम से तो आपकी तैयारी और सिविल सर्विसेज की परिक्षा और उसके बाद जॉब ये ज्ञान मार्ध का सादन है और ज्यान को मात्यम बना करके आप कर सकते हैं अब कैसे करना है आज अगर आप ध्यान से सुनेंगे तो अपनी जिंदगी को बDAL सकते हैं अगर बदलना है तो बदल दीजे नहीं बदलना है तो आप हंसी में उड़ा दीजे आज की बात को तो दंड किसको मिलेगा हमको थोड़ी मिलेगा हम तो वैसे भी मात्यम है गुरु जी की बात बता रहे हैं आपको उनकी बात है इसलिए आपको बता रहे हैं हमको कोई दोश नहीं लगेगा दोश आप ही को लगेगा और तूट सत्ते हो आपके जीवन पे लागू होगा या तो आप प्राप्त कर लेंगे या फिर नहीं प्राप्त करेंगे तो लक्ष तक पोँचना है तो साधना कर लीजे खुद की साधना कर लीजे खुद को इतना साध लीजे प्रेक्टिस कर लीजे Results देरी से आते हैं बस ये बार ध्यान रखिए Practice ज़्यादा करना पड़ते हैं 2 महीने, 3 महीने कई बार 3-3 महीने तक कोई असर ही नहीं दिखता है कई लोग ठक हार के जब बिल्कुल सफलता प्राप्त होने वाली है या लक्षन दिखने वाले हैं तब जा करके बंद कर देते हैं तब बंद कर देते हैं अनवरत करनी पढ़ती हैं पीछे पढ़ना पढ़ता है घरवालों को लगने पढ़ता है दूसरे लोग ठाक्तना करें आपके लिए अरे भशी इसको सफलता मिल जाये इसकी मेनत देखके रहा नहीं जाते हैं हम काप उठते हैं इतनी ज़्यादा मेनत है इतनी ज़्यादा साधना है कि हम सोच भी नहीं सकते हैं इस व्यक्ति को सफलता मिल जाए लोग आपके लिए मंदिर जाएं आपके करीबी लोग जाएं आपके आसपास वाले जो आपको देखे हैं वो मंदिर जाने के लिए बात भे हो जाएं आपके लिए आपके लिए दुए करें किसकी मेनत नहीं देखे जाते उस इस्तर के साथना ओते तो सफलता आती कुछ लोगों की अन्वरत साथना बचपन से है इस वज़े से आसानी से उनको मिल जाती है लेकिन आसानी से नहीं है उनका लाइफ स्टाइल ही कोई है पड़ाई जो है उन्होंने लाइफ स्टाइल का हिस्सा बना लिया हमने कैसा मित्र देखा था जिसकी सफलता बहुत आसानी से मिली लेकिन जब हम टेबल टेनिस केलते थे तो मैं उसको बुलाने के लिए जाता था, तो उसको ए आदे गंटे के लिए घड़ी देखकर के चूट मिलती थी, घर से, वही आप साड़े छे बजे जा रहे हो, साथ बजे जा जाना, और उसाथ बजे फिर टेबल पर होता था पड़ाई गी, एक अनुशाशन था, तो उसको चूट भी मिली तो उस तरह के चूट मिलती थी, अब ऐसा अनुशाशन हम लोग डिवलप कर सकते हैं क्या, हम समय को कितना व्यात गवाते हैं, तो पहला जो पार्ट है साधना, वो सबसे पहली साधना तो शरीर की साधना, शरीर को साधना पड़ता है, शरीर को इस प्रायक बनाया जाए कि 10-12 गंटे वो पढ़ ले, उसके लिए उससे प्राणायाम भी करवाया जा सकता है, शरीर से, योगा भी करवाया जा सकता है, खाना भी उस इस तर का खिलाया जाए उसको, जिससे उसको नीन ना है, खाना अगर आप चेंज करेंगे, तो चेंज जो हुआ है, उसका असर आते आते 15 दिन लग जाते हैं, एक दिन में असर नहीं आता है, पहले से जो आप खाते रहे हैं, उसका असर जाने में 15 दिन लगता है, और नया खाना शुरू किया है, उसका आने में 7-8 दिन लगता है, ऐसा करके 20-21 दिन का समय लगता है, खाने के मार् इसलिए इसके अपेक्षा एक दिन में या दो दिन में नहीं करनी चाहिए तो खाना उस इस्तर का दिया जा सकता है कि वो ज़्यादा काम करे अब ज़्यादा सलाथ खा सकते हैं, ज़्यादा फल खा सकते हैं कार्बोःडिड कम से कम खाएंगे तो नीन्द कम आएगी फेत वाला खाना, तेल वाला, गी वाला खाना कम कर सकते हैं शुगर को और नमग को कम कर सकते हैं और आप कहेंगे की नहीं, इनकी क्या जुरूरत है, अभी हम स्वैजते हैं तो फिर वो अद्विती शम्ता हैं जो हैं ये भीड है इतनी बड़ी भीड है और competition इतने हजारों लोगों का है लखों लोगों का competition है अगर आप अपने आपको साधर नहीं सकते हैं शरीर को ठीक नहीं करेंगे तो फिर competition के लायक नहीं रहेंगे आपने विराट कोली के दी चंद दिन चरिया देखी होगी आप फिल्म स्टार में वरों दवन को देखते होंगे या ऐसे बहुत सारे फिल्म स्टार राजकुमार राव को देखते होंगे ये आपने आपको कितना fit रटने के लिए कितनी मेहनत करते हैं इनके पीछे इनकी success story को पढ़ी आपको, रात दिन लगे रते हैं, कुछ लोग रात को तीन बजे जिम जाते हैं, क्योंकि वो मार्केट में बने ही नहीं रहेंगे, आप क्या समझते हैं, आप इतनी टफ कॉम्पेटिशन को दे रहे हैं, और आप सहज रूप से लापरवाही करते हुए, मनमानी करते ह आप कुछ भी खा करके अपनी सफलता पे पहुंच जाएंगे, कुछ भी खा करके नहीं पहुंच सकते, साधेना करने बढ़ेगी कुद की, व्यायम करना सिखाना पढ़ेगा, एफिशेंसी बढ़ा नहीं पढ़ेगी, अभी आप 4 गंटा, 5 गंटा पढ़ते हैं, सर्दल द जाएंगे, दो-तिन महीने बाद आठ गंटे की आ जाएगे, दो-तिन महीने बाद नो गंटे की हो जाएगे, ऐसे तिन-तिन महीने का योगा बढ़ाएंगे, पहले आप आदा गंटा योगा करेंगे, फिर पैंतालिस मिनिट तक योगा ले जाएंगे, तो फिर बारा गंटे की एक साथ में डिवलप होगी इतनी आसानी से नहीं होता और जब आप ये 10-12 गंटे की एफिशेंसी कर लेंगे और 10-12 गंटे भी कौन से होशो हवाश में पढ़ाई होश के साथ यानि आपको सारा 12 गंटे तक समझ में आ रहा है जो भी पढ़ाई जार दीन नहीं आ रहे है मिस्स नहीं हो रहा है उस इस्तर की पढ़ाई करने के लिए फिर खाने में भी चेंज करना पड़ेगा विचार में भी चेंज करना पड़ेगा विचार संयम बोलते हैं विचारों का भी संयम करना पड़ता है अगर आपको विचार रखेंगे, दुशित विचार रखेंगे, गंदे विचार रखेंगे तो फिर लिकेजस शुरू हो जाएंगे फिर आप डिस्ट्रॉई कर लेंगे खुद को फिर समस्याय खड़ी हो जाएंगे फिर पीछे चले गए वहीं के वहीं आपने अच्छी बॉल की थी रन नहीं दिये अगली बाल वॉइड कर दिये या फिर कोई छक्का पड़े गया अब आपका जो सामने वाले का जो स्कोर रोकने का जो मसला था वो बेकार दिये अब आप नहीं कर पाए अब फिर स्कोर बढ़ गया अब दबाओ आपके उपर फिर से एक एक बॉल पर जो है जीत हार हो जाती है आप मजड कर रहे हैं पड़ाई के साथ इसलिए आज का दिन अगर विचार करना है तो आज से नई दिंचरिया बनाई है खुद के लिए शिडूल बनाई है साथनात्मक जीवन जीने का एक माद्दा जगा ही है खुद में खुद को बदलने का और खुद को बदलने की बात नहीं सोचेंगे तो सफलता नहीं मिल सकती सफलता मिलनी होती तो फिर मिल जाती इस डर्रे पे इन विचारों से इस बोजन से इस विवस्था से इस तरह की साधना से इस तरह की पढ़ाई के तरीके से इस तरह से जिस तरह से आप लिखते हैं उस तरीके से नोट्स बनाने का तरीका अगर यही रखेंगे तो अगर होना तो होता तो हो जाता आप तो अब तरीका बदलिए सोचने का तरीका बदलिए विचार करने का तरीका बदलिए दोस्त बदलिए जिन वेबसाइट को आप देखते हैं उनको बदलिए जो टीचर है टीचर को भी बदलिए अगर teacher से पल नहीं है तो doctor बदलते हैं कि हम लोग अगर किसी doctor से ठीक नहीं होते तो क्या करते doctor ने बताया कि इस दवाई को इतनी वज़े खाना और साथ में ये मत काना और आप उसकी बात नहीं मानते और तब बिमार है तब तो doctor नहीं बदलना है अपने आपको बदलना है लेकिन doctor ने जो कहा वो सारा किया और उसके बावजूद अगर आप ठीक नहीं हुए तो फिर डॉक्टर भी बदलना पड़े क्योंकि दवाई गलत दे रहा है उसको समझ में नहीं आ रहा है रोग तो doctor को भी बदल सकते हैं रोग तो ठीक करना पड़ेगा तो ये जो साधना वाला पक्षे है ये बहुत कठीन पक्षे है इसके लिए थोड़ा सा विरोध भी हो सकता है आपको चाहने वाले जो लोग हैं गर्ग पे जो आपके परिवार के लोग हैं जब आप इतना सत्य निर्णा अपने लिए जब उठाते हैं तो वो भी काप जाते हैं तब कई बार वो आपको समझाते हैं कि नए ये ठीक नहीं है लेकिन सफल आपको होना है दंगल मुवी देखी थे ना आपको दंगल मुवी में जो आपने देखा कि उसने बच्चों के साथ में जिस तरह की सक्ति बरती थी वो बच्चों को अखर सक्ति उस समय में अखर सक्ति है लेकिन जब सफलता मिली तो श्रे किसको जाएगा उसी सक्तिक हो जाए अब आपके सामने ऐसा गुरू या आपके सामने ऐसा पिता नहीं है तो खुद को गुरू बना लेज़े खुद के उपर गर्व होने लगेगा गोईश में और खुद को या आप गाली भी देंगे देखे बिना बतलाओ के होगा नहीं ये बात तय है आप ये मान के चलो कि आप एक सपना देखने लग जाओ कि गाड़ी होगी, बंगला होगा, ऐसी सेलेरी होगी, ऐसा होगा लेकिन हम इसी धर्रे पे चलेंगे और वो आजायेगा कब भी नहीं आयेगा, पका, मान के चलेगा, कब भी नहीं आयेगा इस जीवन शेली से आयेगा ही नहीं बदलाओ करना पड़ता है बिना परिवर्तन के नहीं होता और परिवर्तन जब करते हैं तो बहुत कुछ ताहसनस होता है बसंत आने से पहले पत्यजड होता है पूरे पत्ये जाड़ दी जाते है वरक्ष की हालत खराब हो जाते है वरक्ष कैसा दिखने लगता है बहुत कश्ट होता होगा पत्यजड़ जब नए बच्चा जन्म लेता है तो प्रसव पीड़ा होती है और जब नए मकान बनाया जाते हैं पुराने को तोड़के तो खंडर को ढहाया जाता है नए चीज़ें जब भी होती है तो पीड़ा बायक होती आसान नहीं होती इसलिए यदि आपको पीड़ा महसूस नहीं हो रही शरीर में मन में खाने पिने में भी पीड़ा महसूस होनी चाहिए कि नहीं, मैं अपने मन की नहीं खा पा रहा हूँ ये क्या का रहा हूँ, मैं क्यूं खा रहा हूँ ऐसा लगना चाहिए अगर ऐसा नहीं लग रहा है और आनंद दायक है और मन के अनुकूल है इसका मतलब सफलता नहीं मिलने वाली पक्की बात मानने को चाहिए शरीर को वाकश की महसुbers सोना चाहीए कि मैं इतना सुला क्यों नहीं पारहा हूं जी सोना चाहता है मैं तो सोने का समाई नहीं देek पारहा हूं आप सोच रहें कि नहीं आठ घंठा तो खुब नीन निकालेंगे, दिन में भी एकाद गंटा सो जाएंगे, खाना पीना भी मर्जी से जब चाहेंगे, तब जो मर्जी आएगी खाएंगे, और फिर मुड होगा, तो कभी किताब से खेल लेंगे, नहीं तो मोबाइल हैं, या कुछ एक दो वीडियो सुन लेंगे, महापुर्शों के, तो उससे जीत जाएंगे, कुछ नहीं होगा, या आप अपने मन को बेला रहे हैं, घरवालों को बेवकूप बना रहे हैं, और जो आपके उपर खर्चा कर रहे हैं, उनके प्रती अपराद कर रहे हैं, कई लोग जो आपके उपर खर्चा करते हैं, वह अपना पेट काट करके करते हैं, बड़ी मुश्किल से आपको पैसा देता हैं, और एक सपने के साथ देता हैं, जो खास करके मध्यम वर्गी और निमनवध्यम वर्गी परिवार के लोग हैं, वो किस इस्तर पर जाकर के कटोती करते हैं अपने माता पिता और कितनी मुश्किल से आपको पैसा बेशते होंगे पढ़ने का आपको अंदाज़ा जब आप पिता बनेंगे और परिवार में जब बरिष्टर बनेंगे और दोसरों को मदद करनी पड़े कि तब समझ में आए रहा है तो आप उनके प्रती अपराद कर रहे हैं धोका दे रहे हैं इसलिए कष्ट में पहुचे बिना होता नहीं नवनिर्मान नहीं होता नवनिर्मान के लिए कष्ट आता ही है तब ही परिवर्तन आता है अचानक से नहीं आता अचानक से जो परिवर्तन आते हैं वो इस्थाई भी नहीं होते उनकी आलोचना होती है उसको करप्शन भी कहता है जोगे आप हम्में बनेते हैं अचानक से उसका कोई फायदा भी नहीं है उसके लिए जेल भी होती है इसलिए पीड़ा उठा करके कश्ट उठा करके सतत अध्यन करके जो सफलता प्राप्त होती है वही मीठी होती है और वही श्रेयसकर भी होती है उसी का श्रेय भी मिलता है तो जीवन भर को समारना है तो मुझे लगता है कि आज से कुछ संकल्प उठाई है, आज कुछ संकल्प का दिन होना चाहिए अगर आप फेल होगा है तो अब इमेंस बाकी है उसमें भी पास होना पड़ेगा, उनके लिए भी ज़रूरी है, जो फेल हो गए और पास हो गए दोनों के लिए तो पहली सीड़ी जो है साधना, तो जो आप कह सकते हैं कि अमिता बच्चन तो बहुत अच्छी एक्टिंग करते हैं, उनको खुद को साधने की क्या जूरूरत है, उन्होंने 65 साल की उम्मर में जिम जाना शुरूर किया पहली बाद, तो सबसे पहले तो साधना ही करनी है, एक्टिंग तो उनको आती थी, वो एक्टिंग के स्कूल में जाते हैं और विदेश में कुछ सिख्या आते हैं एक्टिंग के बारे में, एक्टिंग का मसला नहीं है, एक्टिंग करने के लिए जो मीडियम है वो बॉड़ी है, इसलिए बॉड़ी को ठीक करना बहुत ज स्वयम की साधना करनी और स्वयम को तीन तरीके से साधा जाता है एक तो फिजिकल वाला एक मेंटल मांसिक वाला और तीसरा अध्यात्मिक शारिरिक मांसिक और अध्यात्मिक तीन तरीके से स्वयम को साधा जाता है शरीर को योगा और ध्यान के माध्यम से शरीर को योगा के माध्यम से मानसिक को ध्यान के माध्यम से और आध्यात्मिक को अच्छे विचारों को पढ़ करके या पिर पूजा पाड से मंत्रो चार से तीनों का अपना अपना रोल है ये गोल्डन ट्राइंगल है स्वाणिम चतुरभुज बनता है ये सफलता का जब शरीर, मन और आत्मा तीनों तीनों का संतुलन बनाया जाता है तो सफलता के लिए structure तयार होता है ये हमारा infrastructure है इसके बिना बड़े चमतकार पॉसिबल नहीं है चोटी मोटी चीज़ आप हासिल कर सकते हैं नायप तेसिदार बन सकते हैं चोटा मोटा कुछ कर सकते हैं लेकिन अगर merit में आना है और UPSC में top करना है तो फिर तो बहुत ही ज़रूरी है और ये जिवन बर ज़रूरी होता है ऐसा नहीं कि सफलता प्राप्त कर लिए उसके बाद फिर आप पर्दे के पीछे चले जाएं बेरों लोग हैं जो जेल में हैं सफलता प्राप्त करने के बाद सस्पेंड कर दिये गए हैं अलोचना होती है उनकी उनको कोई पूस्था नहीं और लोग senior जो होते हैं वो उनको काम नहीं देते बेकार नाम है उनका नहीं नहीं उसका नाम मतलो बेकार है ऐसे डेरो लोग है इसलिए जीवन भर करना पड़ता है यह मजाक नहीं है आप जिस काम के लिए आए हैं वो बहुत उच्छेस्तरी काम है बहुत हाई लेवल का काम है साधरान काम नहीं है वो आपके माता पिता यह जो पच्छपन साल के हैं और आपका दोस यह जो बिस साल का है और अगर वो आई-एस हो जाए तो आपके माता पिता उसका कितना सम्मान करते हैं कभी देखे आप इमेजिन करिए कि अगर कोई आई-एस आपके घर आ जाए तो आपके माता पिता जो पच्छपन साल के हैं साथ साल के हैं और आपके पिता किस तरह जुक रहे होंगे उस व्यक्ति के सामने और कितना सम्मान करेंगे उस गा कि अच्छा यह इतना बड़ा आत्मी है आप सोचें अगर वही व्यक्ति आप बन जाएं तो और अपने दोस्तों के घर जाएंगे तो उनके माता पिता आपके साथ कैसा वेबार करेंगे इमेजिन करिए यह कोई साधरन काम नहीं है पूरी कि पूरी विवस्ता बडलने वाली है प्रकृती बडलने वाली है और आप सचते हैं कि इतनी आसनी से मिल जाएगा बिना कोई contribution के मिल जाएगा बिना मेहनत के मिल जाएगा अपने आपको बडलना पड़ेगा पहले तब परसितियां बडलेंगी नीचे किताब में बार-बार बताता हूँ मनस्तिती बदले तो परिस्तिती बदले मन की स्तिती को बदलेंगे तो परिस्तियां बदलेंगी आप इंतजार कर रहे होते हैं कि परिस्तियां बदल जाएगी तो हम फिर अपना मन को वैसा कर लेंगे ऐसा कभी नहीं होता परिस्तियों को बदलने का इंतजार मत करिए अपने मन को बदल लिए परिस्तियां अपने आप बदल जाएंगे आपके अनुकूल हो जाएंगे जो लोग पुर्शारती होते हैं प्रकृति उनके लिए प्रसितियां वैसे ही निर्मित कर देती है, पुर्शात करना पड़ता है, जो इश्वर है ये भी प्रतीक है, इश्वर की पूजा करने से नहीं होता है, इश्वर को धारन करने से होता है, इश्वर को अपने अंदर धारन करना पड़ता है, गायत्री म अपने अंदर धारण करना पड़ता है, तो फिर चमतकार आते हैं गायत्री के, गायत्री अंदर उतर जाती है, रोम रोम में आ जाती है, एक एक सेल में आ जाती है, तब सत्बुद्री का अवतार होता है, और तब चमतकार एक के बाद एक दिखाई पड़ते हैं, इस लायक बनाना पड़ता है कि आप हंस बने तो गायत्री बेटती है गायत्री हंस पर बेटती है हंस विवेक का प्राणी है जो दूद का और दूद और पानी का पानी करता है मोती भक्षन करता है ऐसा काल जा उचित और अनुचित का ख्याल रखता है क्या खाना है, क्या नहीं खाना है, क्या बोलना है, क्या नहीं बोलना है क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है ये विवेक जिस रक्ति के अंदर आ जाता है, गायत्री के चमतकार शुरू हो जाता है प्रम्पुजी गुरुदेव कहा करते थे ये गायत्री जो है कोई ऐसी देवी नहीं है जो हंस पर बेट करके अनुदान वर्दान बाटती फिरती हो ये एक फिलोस्पी है ये एक आइडियोलोजी है ये एक चिंतन है थौट है गायत्री थौट का नाम है विचार का नाम ऐसे ही ब्रह्मन भी एक विचार का नाम इसलिए गायत्री को ब्रह्मन की काम देनू का है प्रमपुजी गुरुदेम कि गायत्री ब्रह्मन की काम देनू है तो ब्रह्मन वो है क्या शर्माजी तिवारी जी दुबे जी वो उनकी काम देनू है क्या नहीं उनकी नहीं है उसका सरनेम से कोई लेना देना नहीं है गायत्री उस पुर्शार्ति व्यक्तिक की काम देनू है जो ब्राम्मन है ब्राम्मन देने का नाम है सेवा का नाम जो देता है समाज को कुछ देता है पुरोहित लिखते हैं उसको जो पुर का हित करता है पुरे गाउं का हित करता है जो पुरे गाउं की देश के हित की भावना रखता है उसको पुरोहित कहा गया जो दान देता है और चुँकि दान देने में लगा रहता है विद्ध्या दान में लगा रहता है दान में लगा रहता है दन का दान करता है अपने पास जो कुछ है सब दान कर देता है तो फिर लोग उसका ख्याल रखते हैं लोग उसका पोशन करते हैं उसके परिवार का पोशन करते हैं तो ब्रह्मन बनना पड़ता है साधनात्मग जीवन जीने वाला व्यक्ति ब्रह्मन हो जाता है और जब ब्रह्मन हो जाता है तो उसके अंदर गाहत्री आ जाती आप कहेंगे ब्रह्मन होना पड़ता है और फिर गाहत्री आ जाती इसका मतलब यह दो